सत्संग के ये वचन हुजूर महाराज बाबा सावन सिंह जी द्वारा फरमाए गए सत्संग का हिंदी अनुवाद है। सत्संग के वचन।
सार बचन, वाणी स्वामी जी महाराज की चेतावनी भाग तीसरा, उपदेश सतगुर भक्ति का। यह तन दुर्लभ तुमने पाया। कोटि जन्म भटका जब खाया। अब या को बिरथा मत खोवो। चेतो छिन छिन भक्ति कमाओ।
संत सदगुरु सचखंड से आते हैं। जब परमात्मा इस दुनिया को तारने का सामान पैदा करता है, वो किसी वली, किसी पैगंबर को भेजता है। वे आकर क्या कहते हैं कि भाई, ये देश तेरा देश नहीं, ये कौम तेरी कौम नहीं, तेरा देश सचखंड, तेरी कौम सतनाम है। इस दुनिया में चौरासी लाख योनियाँ हैं। कई लाख किस्म के वृक्ष, कई लाख किस्म के कीड़े पतंगे, कई लाख किस्म के पक्षी, कई लाख किस्म के पानी के जीव, कई लाख किस्म के भूत प्रेत, यक्ष, किन्नर, गंधर्व, देवी देवता, इंसान वगैरह। कहते हैं कि चौरासी लाख योनियाँ भोगने के बाद तुझे मनुष्य का जन्म मिला है। तू इसे ऐसे ही बर्बाद न कर। क्या करो? मालिक की बंदगी, परमात्मा की भक्ति करो। अब सवाल पैदा हुआ कि परमात्मा तो मिलता नहीं। लोगों ने दरिया, पहाड़, सारे जंगल, वेद शास्त्र सब छान मारे, लेकिन न मिला। कहते हैं, परमेश्वर दिखाई देता नहीं, फिर भक्ति किसकी करें?
भक्ति करो तो गुरु की करना। मार्ग शब्द गुरु से लेना।
कहते हैं, अगर मालिक से प्यार करना है तो गुरु से करो। सोचने वाली बात यह है कि जब तक हमें अकाल पुरुष नहीं मिलता, हमें किसके साथ प्यार करना चाहिए?
सारी दुनिया को सामने रख लो। पाँच क्लासें या जमाते हैं। सबसे पहले वो क्लास है जिसमें एक तत्व पूर्ण है। अगर आदमी तुलसी, पीपल की पूजा करे तो नीचे को गिरा। इससे आगे बिच्छू, सांप वगैरह हैं। इनमें दो तत्व पूर्ण, मिट्टी और आग, और बाकी मुर्दा यानी नाम मात्र हैं। मैंने जंगलों में देखा है, जहाँ 20-20 मील तक पानी नहीं मिलता, वहाँ भी सांप, बिच्छू, छिपकली आदि देखे हैं। अगर आदमी इनकी पूजा करे तो नीचे को गिरा। इससे आगे कबूतर, चिड़ियाँ, कौवे हैं, जिनमें तीन तत्व यानी पानी, आग, हवा, पूर्ण यानी ज़िंदा और बाकी मुर्दा हैं। जो इनकी पूजा करे तो भी वो नीचे को ही गिरा। इससे आगे की क्लास में पशु हैं, गायें, भैंसें, घोड़े वगैरह वगैरह। इनमें चार तत्व पूर्ण, मिट्टी, पानी, आग और हवा, और बाकी एक मुर्दा है। जो आदमी पशुओं की पूजा करता है, वो पशु बनता है। इसलिए आदमी से बढ़कर और कोई योनि नहीं। लेकिन आदमी सारे एक जैसे हैं। पाँच तत्व मेरे, पाँच तत्व आपके, पाँच तत्व उसके, पाँच किसी और के। आदमी आदमी की पूजा करता नहीं, पूजा करे भी क्यों? यहाँ आकर दुनिया नास्तिक हो गई। वे कहते हैं, जो आपका परमात्मा है, लाओ, दिखाओ वो कहाँ है। लेकिन इसके आगे रास्ता है। किस तरह? जिस तरह एक कमरा है, जिसमें एक बैटरी कलकत्ता या किसी और जगह से जुड़ी हुई है, वो बैटरी खबरें देती और लेती है। अगर उस कमरे में दस, बीस, पचास और बैटरियाँ हों, जिनकी तार जुड़ी हुई ना हो तो क्या वे खबरें लेंगी? हरगिज नहीं। यही हाल संतों का है। उनकी बैटरी जुड़ी हुई है। हम उनके पास क्यों जाते हैं? क्योंकि उनकी बैटरी अकाल पुरुष के साथ जुड़ी हुई है। वे परमात्मा से खबरें लेते और देते हैं। वे हमारी भी तार जोड़ देंगे। इसलिए गुरु अर्जुन साहब कहते हैं, गुरु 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 कर मन मोर, गुरु बिना मैं ना ही होर, गुर परमेश्वर एको जान। जिनकी ये बाणी है, उन्होंने गुरु भक्ति का नमूना बनकर दिखा दिया। गुरु से प्यार करके अपना हृदय निर्मल किया। अब जब हम गुरु के पास जाते हैं, गुरु क्या कहता है कि मैं तो गुरु नहीं, गुरु तेरे अंदर है, मैं तेरी तार उसके साथ जोड़ देता हूँ।
शब्द मार्गी गुरु न होवे तो झूठी गुरवाई लेवे।
ग्रंथ साहब में बड़ा ज़ोर दिया गया है कि पूरा गुरु चाहिए। अधूरे गुरु से काम नहीं बनता, यानी पूरा फ़ायदा नहीं हो सकता। जो गुरु शब्द का रास्ता देता है, वो पूरा गुरु है, नहीं तो अधूरा गुरु है। जिसे ग्रंथ साहब गुरु शब्द कहता है, वो भाग्य से मिलता है, वरना अधूरे गुरुओं से दुनिया भरी पड़ी है।
गुरु सोई जो शब्द स्नेही। शब्द बिना दूसर नहीं से।
अगर शब्द स्वरूपी, शब्द अभ्यासी गुरु मिल जाए, चाहे किसी कौम, किसी मज़हब का क्यों ना हो, उससे रास्ता ले लो।
शब्द कहा मैं गगन शिखर का। शब्द कहा मैं सुन शहर का। शब्द कहा मैं भंवर डगर का। शब्द कहा मैं अगम नगर का।
कहते हैं, लिखने, पढ़ने, बोलने को शब्द नहीं कहते। वो जो शब्द गुरु देता है, वो तुरिया पद में जाकर मिलता है। नौ द्वारों में से सूरज, चंद्रमा, तारों से रूह को निकालकर जब वो अभ्यासी तुरिया पद में जाता है तो वो शब्द मिलता है। यहाँ से पाँच शब्द शुरू होते हैं। पहले ब्रह्म शब्द, फिर पार ब्रह्म शब्द, फिर सोहंग शब्द, सचखंड तक पाँचों शब्द पूरे हो जाते हैं। जितने महात्मा सचखंड से आए हैं, उनका पाँच शब्द का रास्ता है। गुरु नानक साहब, कबीर साहब, पलटू जी, दादू जी, मौलाना रूम और दूसरे महात्मा भी शब्द मार्गी थे। जो इन पाँच शब्दों का हमें रास्ता दे, वो पूरा गुरु है।
गुरु पहचान खूब मैं गाई। धोखा या में कुछ न रहाई।
अब हमने गुरु की पहचान बता दी है। अगर ऐसा गुरु मिले तो बड़ी खुशी से धारण कर लो।
शब्द कमावे सो गुरु पूरा।
उन चरणन की हो जा धूरा।
अगर गुरु शब्द की कमाई करता है और शिष्यों को शब्द का रास्ता बताता है, ऐसा गुरु मिल जाए तो बड़ी खुशी से धारण करो।
और पहचान करो मत कोई। लक्ष्य अलक्ष्य न देखो सोई।
कहते हैं, और पहचान करने की ज़रूरत नहीं। ये भी ख्याल न करो कि वो गृहस्थी है कि त्यागी है, हिंदू है कि मुसलमान है, चाहे किसी कौम, किसी मज़हब का क्यों न हो।
शब्द भेद लेकर तुम उनसे। शब्द कमाओ तुम तन मन से।
आदमी को चाहिए कि उनसे शब्द की राह लेकर अपने अंदर चढ़ जाए, कमाई करके दर्जा बदर्जा सचखंड पहुँच जाए।
अपने जीव की कुछ दया पालो। चौरासी का फेर बचा लो।
संत कहते हैं कि हे पुरुष, तू अपने ऊपर दया कर। जो आदमी अपने आप पर दया नहीं करता, उस पर कोई भी दया नहीं करता। जो आदमी चोरी, ठगी, डाके, दुराचार करता है, वो अपने आप को नरकों का अधिकारी बनाता है। जो आदमी भजन सिमरन करता है, नेक पाक रहता है, वो अपने आप को मालिक के चरणों के साथ जोड़ लेता है। गुरु अर्जुन देव जी कहते हैं अठ सठ तीर्थ सगल पुन्न, जिये दया परवान। जिसने अपने ऊपर दया की, उसने सारे हिंदुस्तान के अड़सठ तीर्थों का फल हासिल कर लिया।
नहीं नरकन में अति दुख पै हो। अग्नि कुंड में छिन छिन दह हो।
जो अपने ऊपर रहम नहीं करते, उन्हें फिर नरकों में सड़ना पड़ेगा खोटे खोटे जन्मों में दुख भोगना पड़ेगा।
यह सुख चार दिनों का भाई। फिर दुख सदा होए दुखदाई।
कहते हैं, इस दुनिया में तो दस बीस साल सुख के हैं, नरकों की मियाद करोड़ों साल की है। जब ये पेड़ों की योनि में आता है, उनकी उम्र सैकड़ों साल की है। ये मनुष्य की उम्र तो गुजर ही जाएगी। अगर अच्छे अच्छे पलंगों, महलों में गुजर गई तो भी, अगर फर्श पर सोकर गुजार लो तो भी, अगर मालिक के भजन में दस बीस साल गुजार लो तो फिर चौरासी से, जन्म मरण से सदा के लिए आज़ाद हो जाओ। अगर यह मनुष्य जन्म में भूल जाए तो फिर हज़ारों सालों के बाद बारी आएगी।
बार बार मैं कहूँ चिताई। दया तुम्हारी मोह सताई। मेरे मन करुणा अस आई। चेतो तुम गुर होए सहाई।
क्योंकि संत सचखंड से आते हैं, इसलिए बार बार हमें समझाते हैं कि पुरुषों, हम तुम्हें दुखी देखकर समझाते हैं। हे पुरुषों, हमें तुम पर रहम आता है। अगर आप जरा भी अपने ऊपर रहम करके मेहनत करनी शुरू करो, अंदर चलो, हम तुम्हारे साथ हैं, मदद करेंगे।
बिन गुरु और न पूजो कोई। दर्शन कर गुरु पद नित से
जब तक तुम्हारा पर्दा नहीं खुलता, तुम गुरु से प्यार करो। अगर आदमी चोरों के पास बैठता है, चोर हो जाता है। प्लेग वाले के पास बैठता है, प्लेग हो जाता है। हैजे वाले के पास बैठता है, हैजा हो जाता है। अगर संतों के पास बैठता है, संत हो जाता है। क्यों? क्योंकि उनकी किरणें जीवों को साफ़ करती हैं। प्यार वाली दृष्टि उनके जीव पर पड़ती।
गुर पूजा में सबकी पूजा। जस समुद्र सब नदी समाजा।
जिस तरह सारी नदियाँ समुद्र में गिरती हैं, जिसने समुद्र में नहा लिया, उसने सारी नदियों में स्नान कर लिया। इसी तरह सारे देवी देवता मालिक के अधीन हैं। सारे खंड ब्रह्मांड मालिक के हुक्म में हैं। अगर शिष्य ने गुरु से प्यार कर लिया, उसने सारे देवी देवताओं से प्यार कर लिया।
देवी देवा ईश महेशा।
सूरज शेष और गौर गणेशा। ब्रह्म और पार ब्रह्म सतनामा। तीन लोक और चौथा धाम।
कहते हैं, ब्रह्म, पार ब्रह्म, देवी देवता, सब हरि रूप सतगुरु की पूजा से मिल जाते हैं। जिसे इनके दर्शन करने हो, वो गुरु के मार्गदर्शन में अभ्यास करे। मूल चक्र में गणेश है, इंद्री चक्र में ब्रह्मा है, नाभि चक्र में विष्णु है, हृदय चक्र में शिव है और कंठ चक्र में शक्ति। इसी तरह ब्रह्म इसके अंदर है, पार ब्रह्म इसके अंदर है, मगर बगैर गुरु के खाक भी नहीं मिलती। अगर गुरु ना मिला तो इन देवी देवताओं में से एक भी नहीं मिलता।
गुर सेवा में सबकी सेवा। रंचक भरम न मानो भेवा।
कहते हैं, अगर गुरु से तुम्हारा प्यार है तो सारे देवी देवताओं की सेवा हो गई, इसमें जरा भी शक नहीं।
ताते बार बार समझाऊं। गुर की भक्ति छिन छिन गाऊं।
इसलिए हम तुम्हें बार बार गुरु की भक्ति करने पर ज़ोर देते हैं। गुरु अंगद देव जी कहते हैं, जे सौ चंदा उगवे, सूरज चढ़े हज़ार, एते चानन होंदियाँ गुर बिन कोर अंधार। लाखों सूरज चंद्रमा चढ़ जाएँ, बाहर रोशनी हो जाएगी, मगर जब आँखें बंद करो तो अंदर अंधेरा है।
गुरमुख होए गुरु आज्ञा बरते। गुर बरती एक छिन में तरते।
अगर पूरा गुरु मिल जाए, शिष्य अभ्यास करके अंदर शब्द के साथ जुड़ जाए तो अंदर पर्दा खुल जाए। जो जीते जी मुक्ति है, वो गिनती में है, बाकी सब ऐसे ही है।
गुरु महिमा मैं कहाँ लग गाऊं? गुर समान कोई और न पाऊँ।
कहते हैं, गुरु की महिमा कहाँ तक करें? गुरु के बराबर गुरु ही है, और कोई नहीं।
गुरु अस्तुत है सब मत माही।
गुर से बेमुख ठौर न पाई।
दुनिया के सारे मतों में जो भी भजन सिमरन अभ्यास करते हैं, गुरु की महिमा करते हैं। सारे वेद शास्त्र कहते हैं कि बिना गुरु ना किसी को परमेश्वर मिला, न मिलेगा।
भोग विलास हुकूमत जग की, धन और हाकिम के बस रहती।
कहते हैं, दुनिया की दौलत पैदा करने के लिए तुम लड़ाइयों में जाते हो, वो धन बाल बच्चों की सेवा में खर्च करते हो, वे बाल बच्चे साथ नहीं जाते। कहते हैं, अगर इसका दसवां हिस्सा भी गुरु की सेवा में खर्च करो तो तुम्हारा जन्म संवर जाए।
हाकिम सेवा तुम कस करते, धन और मान बढ़ाई लेते।
कहते हैं, तुम हाकिमों की सेवा करते हो, बर्फ गिर रही है, सिपाही पहरे पर खड़ा है, वहीं गिरा और दबकर मर गया। जब हाकिमों की इतनी ताबेदारी करते हो, अगर गुरु की सेवा इसका सौवां भाग भी करो तो वो तुम्हें मालिक के साथ मिला सकता है।
आज्ञा उसकी अस सिर धरते, खान पान निंद्रा भी तजते। सो धन जोड़ किया क्या भाई, जगत लाज में दिया उड़ाई।
कितना दुख उठाकर रुपया लाए, बेटे बेटियों के ब्याह शादियों पर खर्च कर दिया।
सो जग की गति पहले भाखी, चार दिना फिर है नहीं बाकी। सो धन कारण हाकिम सेवा ऐसी करते क्या कहूँ भेवा।
कहते हैं, ये तो पहले ही तुम्हें बता दिया है कि यहाँ चार दिनों का गुजारा है। अगर इसी जन्म में मेहनत करके पर्दा खोल लिया तो कैद से छूट गया। अगर भूल गया तो चौरासी में गया। लाखों करोड़ों साल गुजार कर फिर मनुष्य जन्म की बारी आएगी।
गुर सेवा जो सदा सहाई, ताको ऐसी पीठ दिखाई।
कहते हैं, वो गुरु जो दुनिया में भी तुम्हारे साथ है, आगे मौत के बाद भी तुम्हारे साथ है। जब तक तुम्हें सचखंड नहीं पहुँचा लेते, छोड़ते नहीं। उसकी दोस्ती मुकम्मल है या दुनिया की दोस्ती?
दिन नहीं पक्ष, मास नहीं बरसा। कभी न दर्शन को मन तरसा।
कहते हैं, जिन बेटे बेटियों को साथ नहीं जाना, उनकी सेवा में सारी उम्र लगा दी, और जिस महात्मा को तुम्हें मालिक की दरगाह में लेकर जाना है, उसके पास तो कभी सालों तक नहीं गए।
कहो कैसे तुम्हारा उद्धारा? नरक निवास दुख चौधारा।
कहो, फिर तुम्हारा उद्धार किस तरह होगा? तुम्हें कौन पहुंचाएगा? नरकों के दुखों से कौन बचाएगा?
उस दुख में कहो कौन सहाई? गुर से प्रीत न करी बनाई।
जब मौत आती है, घर वाले खड़े होते हैं। ये काला पीला होता है, रंग बदलता है। ये संबंधी साथ नहीं चलते, लेकिन गुरु साथ जाता है और मदद करता है।
जो इसकी प्रतीत न लाओ तो मन अपना यूँ समझाओ।
कहते हैं, अगर ये बात तुम्हारी समझ में नहीं आती तो आओ, तुम्हें और तरह से समझाते हैं।
रोग दुख नित प्रति सताई।
मौत पियादे हैं ये भाई।
कहते हैं, जो बीमारियाँ तुम्हें आती हैं, ये मौत की चिट्ठियाँ हैं।
मृत्यु होन में नहीं कुछ संसार। वह तो करे सकल जीव हिंसा।
यमदूतों को एक दिन तुम्हारी जान निकालनी है, इसमें कोई शक नहीं। ये किराए का मकान हमने लिया है, एक दिन छोड़ना है।
यह हिंसा तुम पर भी आवे। एक दिन काल शीस पर धावे।
जब सारी दुनिया को मरते हुए देखते हो, एक दिन तुम्हारी बारी भी आएगी।
उस दिन का कुछ करो उपाय। धन हाकिम कुछ काम न आई।
जिस दिन यहाँ से जाना है, ना ये धन साथ जाएगा, ना बेटे बेटियाँ साथ जाएँगे, केवल शब्द और सतगुरु साथ जाएँगे। लेकिन पूरा सदगुरु मिला नहीं, जिसे सदगुरु नहीं मिला, उसे यमदूत ले जाएँगे।
पर जो समझवार तुम होते तो धन से कुछ कारज लेते। कारज लेना यह है भाई। गुर सेवा में खर्च कराई।
कहते हैं, अगर घर में तुम्हारे पास धन दौलत बढ़ जाए तो साध संगत की सेवा में लगाओ। कबीर साहब कहते हैं, जो जल बाढ़ है नाव में, घर में बाढ़ है दाम, दो हाथ लीचिए, यही सज्जन को काम। किश्ती दरिया में जा रही है, अगर किश्ती में पानी आना शुरू हो जाए तो सयाना आदमी वही है जो दोनों हाथों से बाहर निकालना शुरू कर दे। किश्ती पार लग जाएगी, नहीं तो उसके डूबने में कोई शक नहीं।
इसी तरह अगर घर में रुपया बढ़ना शुरू हो जाए तो मुनासिब यही है कि उसमें से कुछ हिस्सा खैरात यानी दान या गुरु की सेवा में खर्च करो तो धन सफल होगा। कहते हैं, अगर तुम्हारे पास धन दौलत बढ़ जाए तो क्या करो? अगर बुरे कामों में, विषय विकारों में खर्च करोगे तो नरकों में जाने का सामान करोगे। अगर अच्छे कामों में खर्च करोगे तो कमाई सफल होगी।
गुर नहीं भूखा तेरे धन का, उन पे धन है भक्ति नाम का।
कहते हैं, श्रेष्ठ धन कौन सा है? जो गुरु की सेवा में खर्च होता है। लेकिन गुरु शिष्य की सुई तक नहीं लेता। अगर लेता है तो गुरु नहीं। अब ये सत्संग घर बना है, इसमें आप बैठे हो, आराम करते हो। गुरु नानक साहब कहते हैं, गुर पीर सदाए मंगन जाए, ताकै मूल न लगिए पाए, काल खाए किछ हथों दे, नानक राह पछाणे से। अपनी नौकरी करे, खेती या मजदूरी करके अपने बाल बच्चों को पाले। संत नामदेव जी ने कपड़े रंगे, गुरु अर्जन साहब ने छहरटा बसाया, गुरु तेग बहादुर ने कीरतपुर आबाद किया। शिष्यों का धन गुरु अपने खाने पीने पहनने में खर्च नहीं करता। गुरु के पास नाम का धन है। दुनिया के धन का उसे क्या करना है? हाँ, वो चाहता है कि साध संगत की सेवा में लग जाए। पेशावर में बाबा कहान रहता था। जब मैं पेशावर जाता था, वो हर बार मुझसे कुछ न कुछ रुपए माँगता था और लेकर बच्चों और गरीबों में बांट देता था। मैं लड़ाई में गया, वहाँ राशन सरकारी था और भत्ता वगैरह मिलाकर दो हज़ार रुपया लाया। जब उस बाबा के पास पहुँचा तो कहने लगा कि मुझे इस बार बीस चिट्टे चिट्टे यानी सफ़ेद सफ़ेद और गोल गोल लेने हैं। मैंने कहा, बाबा, तू लालची हो गया है। उसने दोबारा कहा कि बीस लेने हैं चिट्टे चिट्टे। मैंने निकाल कर आगे रख दिए। कहने लगा, उठा लो, तुम्हारा दिल टूट जाएगा। देख लो, मैं आप नहीं खाता। ये देखो, मैं तुम्हारे सामने गरीब लड़के लड़कियों में बांट देता हूँ। मैं चाहता था कि तुम्हें ये रुपए हजम हो जाएँ। अगर रुपया साध संगत की सेवा में लगता रहे, गृहस्थी पर न कभी मुकदमा बनता है, न कोई बीमारी आती है। नहीं तो कोई मुकदमा पड़ गया, बीमारी आ गई, हिसाब वहीं का वहीं रह गया। जिसके पास नाम की दौलत है, वो दुनिया की फनाह दौलत से कब प्यार करता है?
पर तेरा उपकार करावे, भूखे प्यासे को दिलवावे।
गुरु तुझ पर उपकार करता है, भूखे को प्यासे को दिलवाता है। कोई मकान बनवा दिया ताकि इसका रुपया सार्थक हो जाए। जो दौलत इस तरह निकलती रहती है, वो आदमी की अपनी है। एक फकीर का कायदा था, वो जिस गाँव में जाता था, रोटी उसके घर से खाता था जिसकी हक की कमाई होती थी। यानी वो पहले ये पता कर लेता था। इत्तेफाक से एक दिन एक जंगल से जा रहा था, एक आदमी मिला, उससे पूछा कि इस साथ वाले गाँव में कोई हक की कमाई वाला शख्स है? उसने कहा कि फलाना साहूकार है। फिर पूछा कि उसके पास कितना रुपया है? कहने लगा कि एक लाख के करीब। उसके कितने पुत्र हैं? चार। जब वहाँ पहुँचा, कहा कि लाला जी रोटी खानी है। साहूकार ने कहा कि आओ जी, महात्मा जी, बड़ी खुशी से खाओ। फकीर ने कहा, दो बातें आपसे पूछनी है। हुक्म करो, साहूकार ने कहा, आपके पास कितना रुपया है? साहूकार ने जवाब दिया, चालीस पचास हज़ार। फिर पूछा, आपके कितने पुत्र हैं? साहूकार ने जवाब दिया, एक। महात्मा उठकर चल पड़ा। साहूकार ने हाथ जोड़कर अर्ज़ की कि महात्मा जी नाराज़ हो गए, चल क्यों पड़े? महात्मा जी बड़े क्रोध से कहने लगे, मैंने तो तुम्हें धर्मात्मा समझा था, हक की कमाई करने वाला समझा था। तुम तो झूठ की गठरी हो। तुम बताओ, मुझे तुम्हारे पुत्र ले जाने थे या तुम्हारी कमाई बांट लेनी थी? साहूकार ने कहा कि महात्मा जी, पहले आप मेरी अर्ज़ सुन लो। रोटी चाहे खाओ, चाहे ना खाओ। मेरा एक पुत्र परमार्थ में मेरी मदद करता है। बाकी सब शराबी कबाबी हैं, वे मेरे लेनदार हैं। और मैंने आज तक चालीस पचास हज़ार रुपया परमार्थ में लगाया है। बाकी पता नहीं चोरों को ले जाना है कि ठगों को।
उनकी मेहर मुफ़्त तू पावे। जो उनको प्रसन्न करावे। उनका खुश होना है भारी। सतपुरुष निज कृपा धारी।
जब तू परमार्थ में खर्च करता है, ये उपकार है। हमें ना किसी से रुपया लेना है, ना खाना है। गुरु का खुश होना परमात्मा का खुश होना है। गुरु खुश होगा तो हमें परमात्मा से जल्दी मिला देगा।
गुरु प्रसन्न होए जा ऊपर। वही जीव है सबके ऊपर।
जिस पर गुरु की खुशी है, समझो सारा जहान उसका बाल भी बांका नहीं कर सकता।
गुरु राज़ी तो करता राज़ी। कर्म काल की चले न बाजी।
अगर गुरु खुश है तो धर्मराज कुछ नहीं कर सकता, ना यमदूत कुछ बिगाड़ सकते हैं।
गुरु की आन सभी मिल माने। सुखदेव नारद व्यास बखाने।
कहते हैं, गुरु की महिमा सारे वेद शास्त्र और सारे ऋषि मुनि, सुखदेव, नारद, व्यास आदि करते हैं।
ताते गुरु को लेव रिझाई। और न रीझे कुछ न भलाई। गुरु प्रसन्न और सब रूठे। तो भी उसका रोम न टूटे।
कहते हैं, बड़ा काम यह है कि गुरु को खुश कर लो, चाहे सारी दुनिया रूठ जाए, परवाह न करो। अगर सारा संसार रूठ जाए तो भी परवाह नहीं, लेकिन गुरु को खुश कर लो।
और उनको प्रसन्न जो करता। गुरु से द्रोह घात जो रखता।
कहते हैं कि दुनिया के साथ प्यार है और गुरु के साथ वैर रखता है, वो सीधा नरकों में जाएगा।
गुरु की निंदा से नहीं डरता। गुरु को मानुष रूप समझता। सो नर की जानो अपघाती। उस संग दूत करें उत्पाती।
अगर शिष्य गुरु की निंदा करता है या गुरु को मनुष्य जैसा समझता है तो वो नरकों का अधिकारी है, वो आत्मघाती है, यमदूत उसके साथ निपटेंगे।
या ते समझो बूझो भाई।
गुर को प्रसन्न करो बनाई। कुल कुटुंब कुछ काम न आई। और बिरादरी करे न सहाई।
इसे अंदर खंडों ब्रह्मांडों पर ले जाने वाला कोई नहीं, ना बिरादरी, ना भाई बहन, ना कोई और।
यह तो चार दिन के संगी। इन निज स्वार्थ में बुद्धि रंगी।
कहते हैं, ये जितने रिश्तेदार हैं, ये तो अपनी गरज के बंधे हुए हैं। कभी माँ चली गई, कभी भाई चला गया।
लज्जा डर इनका मत करो। गुर भक्ति में अब चित धरो।
कहते हैं कि गुरु के प्यार को मुकम्मल यानी पूरा रखो। इन रिश्तेदारों के प्यार की, शर्म हया की परवाह ना करो। बादशाह फर्रुख सियर के जमाने में एक सिख के सिर का दो सौ रुपया मिलता था। सिखों की जान पर बनी हुई थी। लुक छिप कर गुजारा करते थे। लोगों ने औरतों के सिर काट काट कर पेश कर दिए कि ये सिखों के बच्चे हैं। फर्रुख सियर चाहता था कि सिखों का बीज ही नाश कर दे। इत्तेफाक से जंगल में छिपे हुए चार पाँच सौ सिख फौज ने पकड़ लिए। उन्हें बादशाह के सामने पेश किया। बादशाह ने उनके कत्ल का हुक्म दे दिया। उनमें एक सिखों का छोटा सा लड़का था। वो चार पाँच खानदानों में एक ही था। उसकी माँ को पता चला, वो वज़ीर की औरत से मिली। वज़ीर की औरत ने वज़ीर को कहा, वज़ीर ने बादशाह से कहा। बादशाह ने कहा कि अगर ये कह दे कि मैं सिख नहीं तो मैं छोड़ दूँगा। जिस वक्त वे सारे सिख बादशाह के सामने आए, उस औरत ने कहा कि ये लड़का मेरा है। बादशाह ने उस लड़के से कहा कि तू कह दे कि मैं सिख नहीं। लड़के ने कहा, मैं सिख हूँ, मैं सिख हूँ, मैं सिख हूँ। आज अल्लाह सबसे पहले मुझे कत्ल कर, ताकि मेरी माँ को देर तक दुखी ना होना पड़े। इस कदर विश्वास और भरोसा शिष्यों के अंदर होना चाहिए। कैसी ज़बरदस्त गुरु भक्ति है।
गुरु सहायता यहाँ वहाँ करें। उनसे करता भी कुछ डरे।
गुरु दुनिया में सहायता करता है और अंदर खंडों ब्रह्मांडों में भी मदद करता है। काल भगवान भी गुरु के शिष्यों को छेड़ नहीं सकता, डरता है। एक साहूकार नंबरदार का कायदा था कि वो अपने आसामियों से सूद दर सूद लिया करता था। एक दिन वो एक जमींदार के घर अपने नए मामले का फैसला करने गया। जमींदार ने बहुत ज़ोर लगाया, लेकिन उसने एक न मानी। उसके पशु, बछड़े और जो अनाज था, सारा ही ब्याज में गिनगिना लिया, एक कौड़ी न छोड़ी। जमींदार ने भी दिल में कहा कि अच्छा लाला, अब जा और अपना बिस्तरा ले जा। वो मजदूर ढूंढता फिर रहा था, क्योंकि जमींदार ने उसके सलूक से मजदूर लाकर नहीं दिया था। अब गाँव में मजदूर कहाँ से मिले? एक महात्मा बैठा भजन कर रहा था। वो कहने लगा कि मैं तुम्हारा बिस्तरा ले चलता हूँ, पर एक शर्त है कि या तो तू मालिक परमात्मा के भजन सिमरन की बातें करता चल और मैं सुनता जाऊँगा, या मैं करता चलता हूँ और तू सुनता जा। लाला ने सोचा कि ये कौन सी मुश्किल बात है। ये बातें करता जाएगा, मैं हाँ हाँ करता जाऊँगा। उस महात्मा ने उसका बिस्तरा उठा लिया और दोनों बातें करते हुए चल पड़े। जब उसका गाँव आ गया, साधु ने कहा कि लो लाला जी, मैं अब जाता हूँ। साधु ने दिल में सोचा कि ये क्या याद करेगा कि मेरा किसी साधु से वास्ता पड़ा, इसे कुछ करामात दिखानी चाहिए। साधु ने कहा कि आज से इतने दिन के बाद तेरी मौत हो जाएगी। तेरी सारी उम्र में कोई श्रेष्ठ कर्म नहीं। ये जो एक घंटा मेरे साथ बातें की हैं, ये है श्रेष्ठ कर्म। तुझे यमदूत ले जाएँगे और पूछेंगे कि तुझे इस एक घंटे के सत्संग का फल पहले लेना है कि बाद में। तू कहना कि पहले और फल ये मांगना कि मुझे उसी महात्मा का दर्शन कराओ, फिर जो होगा तू देख लेगा। जब मौत आई, धर्मराज के यमदूत आए और साहूकार को पकड़ कर ले गए। जब पेश हुआ, धर्मराज ने चित्रगुप्त को कहा कि इसका एमाल नामा यानी कर्मों का लेखा देखो। उन्होंने कहा कि इसका कोई श्रेष्ठ कर्म नहीं। धर्मराज ने फिर कहा कि फिर देखो, शायद कोई श्रेष्ठ कर्म हो। उन्होंने विचार करके कहा कि एक महात्मा के साथ इसने एक घंटा बातें की हैं, सत्संग किया है। धर्मराज ने पूछा कि तू इसका फल पहले लेना चाहता है कि बाद में? साहूकार कहने लगा कि पहले दे दो और ये कि जहाँ वो महात्मा है मुझे वहाँ ले चलो। बाहर से महात्मा का शरीर यहाँ इस दुनिया में होता है, लेकिन उनकी सुरत खंडों ब्रह्मांडों पर रहती है। यमदूत साथ गए और वहाँ ले गए। महात्मा ने कहा, भाई साहूकार, तू आ गया है। साहूकार ने कहा कि जी हाँ, आपकी कृपा से आ गया हूँ, पर वे यमदूत बाहर खड़े हैं। अब जहाँ मालिक का भजन सिमरन हो, वहाँ यमदूत नहीं जा सकते।
साहूकार को अंदर गए, काफ़ी देर हो गई, उसका एक घंटे के सत्संग का फल खत्म हो गया। यमदूत बाहर खड़े हैं और आवाज़ें और इशारे देकर बुलाते हैं, लेकिन वो बाहर नहीं आया। यमदूत आखिर हार कर चले गए और धर्मराज के आगे जाकर शिकायत की कि अजी, वो नहीं आता। धर्मराज ने कहा कि वहाँ न मेरा गुजारा है, न तुम्हारा, इसलिए अब तुम उसका ख्याल छोड़ दो। साधुओं के एक मिनट के सत्संग के बराबर कोई कर्म नहीं। सत्संग से काल भी डरता है, धर्मराज भी। इसी सिलसिले में गुरु अर्जुन देव जी फरमाते हैं, जह साधु गोबिंद भजन कीर्तन नानक नीत, ना हऊ ना तू ना छुट है, निकट न जाइयो दूत।
कुल कुटुंब से कुछ नहीं सरे। इनके संग नरक में पड़े।
धर्मराज के यमदूत तो केवल मौत के वक्त आते हैं, पर ये रिश्तेदार तो ज़िंदा यमदूत हैं, इनके लिए क्या क्या नहीं करना पड़ता।
कार्य मात्र बरतो इन माही। बहुत मोह में बहुत दुख पाई।
हाँ, बाल बच्चे छोड़ने नहीं, उनके साथ व्यवहार रखना है, लेकिन जो असली प्यार है वो गुरु के साथ होना चाहिए।
ताते सतसंग सतगुर सेवो। नाम पदार्थ दम दम लेवो।
सतगुरु, सत्संग और नाम की कमाई करो, इस दौलत को भी साथ साथ इकट्ठा करते जाओ और साथ साथ गृहस्थ भी निभाओ।
गुर समान और नाम समाना। तीसर सतसंग और न जाना।
कलयुग में मुक्ति के तीन उसूल हैं, अव्वल गुरु, दूसरा सत्संग और तीसरा नाम की कमाई। सारा ग्रंथ साहब इन तीनों की महिमा करता है।
इनसे सब कारज हुए पूरे। कर्म काट पहुंचो घर मूरे।
इनसे मुक्ति हो सकती है, जन्म मरण खत्म हो सकता है और दुनिया में भी सुख ले सकते हो।
यह कहना मेरा अब मानो। नहीं अंत को पड़े पछतानो।
गुरु नानक साहेब, कबीर साहेब और दूसरे जितने महात्मा हुए हैं, सारे यही कहते आए हैं कि जितने सुख हैं, चार दिनों के हैं।
धन और मान काम नहीं आवे। हुक्म हाकिमी सभी नसावे।
न धन साथ जाता है, न ये बादशाहत और न ही हुकूमत साथ जाएगी।
ताते कुछ भक्ति कर लीजे। यह भी सुफल कमाई कीजे।
जिस तरह हमारे घर के सारे काम ज़रूरी हैं, इसी तरह मालिक का भजन अति ज़रूरी है। इसलिए सौ काम छोड़कर भी मालिक का भजन कर लो।
धन और मान काम नहीं आवे। हुक्म हाकिमी सभी नसावे। ताते कुछ भक्ति कर लीजे। यह भी सुफल कमाई कीजे।